नमस्कार दोस्तों, लाक्षागृह षड्यंत्र के पिछले भाग में आपने देखा कैसे मामा शकुनी ने पांडवों को वारणावत में जलाने का प्लान बनाया, लेकिन विदुर जी की सहायता से पांडव आग लगने से ठीक एक दिन पहले लाक्षागृह भवन में आग लगाकर सुरंग मार्ग से बाहर निकल जाते हैं, जिससे लाक्षागृह निर्माणकारी कारीगर पुरोचन और वो भील परिवार जलकर भस्म हो जाते हैं। और लोगों को ये लगता है कि पांडव और माता कुंती लाक्षागृह में जलकर स्वर्ग लोक को प्रस्थान कर चुके हैं। जब शकुनी का दूत शकुनी को जाकर ये संवाद दिया, शकुनी अपने षड्यंत्र की सफलता पर हर्ष हो उठा और दुर्योधन को भी ये समाचार देने को कहा। दुर्योधन इस समाचार से हर्षित हो उठा, परंतु पुष्टि के लिए उसे तो मामा शकुनी चाहिए था। कर्ण के हृदय में तो अभी तक एक कांटा जैसा खटका हुआ था कि वे पांडव ऐसा मृत्यु के अधिकारी तो नहीं थे। मामा शकुनी दुर्योधन को पांडवों की मृत्यु पर बधाई दिया और ये उस समय का पहला भाई की मृत्यु है जहां शोक प्रकट करने के स्थान पर बधाई संदेश दिया गया। दुर्योधन को यकीन दिलाया गया अब वे हस्तिनापुर का सम्राट है, क्योंकि इस संवाद के बाद महाराजा धृतराष्ट्र जरूर वन प्रस्थान कर जाएंगे। मामा शकुनी ने झूठा शोक प्रकट करने महाराजा धृतराष्ट्र के पास गए और उन्हें पांडवों की मृत्यु संवाद दिया, जिससे माता गांधारी और धृतराष्ट्र फूट फूट कर रोने लगे। महाराजा धृतराष्ट्र अपने पुत्र दुर्योधन पर पुत्र मोह और महत्वाकांक्षा जरूर था, लेकिन अपने अनुज पुत्रों पर कुछ अनहोनी हो वे नहीं चाहते थे। इधर पांडव माता कुंती के साथ लाक्षागृह से निकलकर वन में आ गए और माता कुंती वन में ही अपना बसेरा बनाने का निर्णय लिया, क्योंकि महाराज पांडु के मृत्यु के बाद अपने पुत्रों पर अनेकों अनादर देखा है। अब उन्हें राजसुख से वो सुख प्रिय है जिससे वे शांति से जीवन व्यतीत कर सके। लेकिन अर्जुन को ऐसा भागकर वन में रहना मंजूर नहीं था। वे चाहते थे कि एक बार, बस एक बार हस्तिनापुर जाकर इसका जिक्र करें कि हम सिर्फ माता श्री के कहने पर ही इस वन में आश्रय लिया है। भीम भी इस बात से अर्जुन से सहमत था। यहाँ पर युधिष्ठिर जो बात अपने भाइयों से कहा उसे हर किसी को सुनना चाहिए। उन्होंने भीम से कहा कि ये जरूर है कि भीम अकेले ही दुर्योधन और उसके सेना पर भारी है, परंतु उस सेना में गुरु द्रोणाचार्य भी होंगे, पितामह भीष्म भी होंगे। क्या भीम पितामह के आगे गदा तान कर खड़ा हो सकता है? क्या अर्जुन अपने बाणों की दिशा गुरु द्रोणाचार्य पर कर सकता है? क्या अर्जुन पंचाल नरेश द्रुपद के जैसा रथ में चढ़कर ज्येष्ठ पिताश्री धृतराष्ट्र को बंदी बना सकता है? क्या वे दुर्योधन और दुशासन को मारकर ज्येष्ठ माता गांधारी के पास जा सकते हैं? नहीं ना, तो फिर प्रतीक्षा करे। भीम का हृदय दुर्योधन से कहीं बड़ा है, इसलिए जितने बार वो आघात करे वे सिर्फ आघात की बचाव करे, स्वयं उसे आघात ना करे। उसे ये समझाते रहे कि भाई की आपस की लड़ाई से घराने की मर्यादा नष्ट होती है। Mahabharat से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। जैसे युधिष्ठिर अपने भाइयों को समझाया, हमें भी भाइयों से इस तरह ही पेश आना चाहिए। इधर कर्ण और दुर्योधन के हृदय में एक कांटा सा खटका हुआ था कि हो ना हो ये काम कायरों जैसा ही हुआ है।
लेकिन मामा शकुनी उन्हें सहज करने की पूरी कोशिश करते हैं। हस्तिनापुर की ऐसी स्थिति को देख Bhishma pitamah मन को शांत करने के लिए मां गंगा से मिलने गए, क्योंकि वे हस्तिनापुर की इस स्थिति के लिए तो कम से कम प्रतिज्ञा नहीं लिए थे। विदुर जी उनसे मिलने पहुंचे तो विदुर जी पर पितामह का गुस्सा फट पड़ता है कि पांडव जीवित है, इस बात से उन्हें अंधेरे में रखा गया। विदुर जी कहते हैं कि अगर वे उन्हें इस षड्यंत्र के बारे में पहले से बता देते तो पितामह धृतराष्ट्र, शकुनी या दुर्योधन से पूछ बैठते, तो फिर शकुनी दुर्योधन के लिए पांडवों पर किस हद तक जा सकता है ये पता नहीं चलता। आखिरकार पितामह भीष्म ये सुनकर शांत हुआ कि पांडव जहां कहीं भी हो सुरक्षित है। इधर पांडव बन बन भटकते हुए हस्तिनापुर से कोसों दूर पहुंच चुके थे, उनसे और चला नहीं जा रहा था। माता कुंती आग्रह किया कि नकुल और सहदेव को कुछ देर आराम कर लेने देते हैं, पर कोई उन्हें पहचान ना ले, इसलिए शाम होते तक आगे बढ़ जाना चाहिए। तब महाबली भीम ने माता कुंती और भाई नकुल और सहदेव को अपने कंधे में उठाकर आगे बढ़ा। मुसीबत में कैसे परिवार का साथ देना चाहिए, ऐसा सिर्फ mahabharat ही हमें सिखाते हैं। इसके बाद अंधेरे होने पर सारे भाइयों और माता श्री को सोने दिया और भीम पहरा देने लगा, ताकि इस घना जंगल में इस पांडव परिवार पर कोई संकट ना आन पड़े। कुछ देर में माता कुंती की नींद खुली तो उन्होंने देखा तब भी भीम जाग कर पहरा दे रहा था। तो माता कुंती ने भीम से कहा कि अर्जुन को जगाकर कुछ देर आराम करने के लिए, पर भीम ने ज्येष्ठ भ्राता का फर्ज बताया। yudhisthira को जगाने के लिए कहा तो भीम ने अनुज का फर्ज बताया, यानी कि यहाँ पर भी एक और सीख। माता कुंती ने कुछ देर सोए ही थे कि भयाल राक्षस हिडिंब पहुंचा। राक्षस हिडिंब उसकी बहन हिडिंबा के साथ उस वन में रहता था और राह चलते मनुष्यों को खा जाता था। बहुत दिनों तक उसे मनुष्यों का मांस नहीं मिला था, क्योंकि जंगल काफी घना था, कोई राहगीर इस ओर आता ही नहीं था। वो तो पांडव अनजाने में इस घने जंगल में आ पहुंचे ताकि उन्हें कोई पहचान ना ले। हिडिंबा ने अपने भाई को मटका भर मदिरा दिया, लेकिन उससे उसका जी ना भरा। उसे तो मनुष्य का मांस चाहिए था। तभी उसको पांडवों का गंध मिला और वो हिडिंबा को मांस लाने के लिए भेजा। मायावी हिडिंबा माया से अपने आकार और भेष बदला और पांडवों के समक्ष जा पहुंची। पांडवों के पास जाकर देखा चार पुरुष और एक स्त्री रात्रि में विश्राम कर रहे हैं और एक बलशाली पुरुष जागकर उनका पहरा दे रहे हैं। भीम को देखकर हिडिंबा को प्रेम का उदय होने लगा और वो अपना भाई का कहा भूलकर अपने जीवन के लिए सुंदर स्वप्न देखने लगे। काश ये युवक उससे प्रेम करता और वे दोनों विवाह करके साथ रह सकते। तभी उसका भाई हिडिंबा आ गया और हिडिंबा को फटकार लगाते हुए कहा, लगता है तू इन सबको अकेले खाना चाहती थी। हिडिंबा ने अपने भाई को भीम से प्रेम होने की बात कही तो राक्षस हिडिंब दहाड़ उठा, क्योंकि वे राक्षस कुल का है और जैसे ही वो हिडिंबा पर हाथ उठाने गया तो भीम सामने आ गया। महाबली भीम ने नारी हिडिंबा को बचाने के लिए राक्षस हिडिंब से भिड़ गए। माता कुंती और सारे पांडव नींद से जागे राक्षस हिडिंबा बड़ा मायावी है। वो मायावी अस्त्र से भीम पर प्रहार करने लगा, लेकिन राक्षसी हिडिंबा अपने प्रेमी भीम को राक्षस हिडिंब के माया से बाहर निकाला। राक्षस हिडिंब और महाबली भीम के साथ भयानक युद्ध होने लगा। अर्जुन ने भीम की सहायता के लिए आगे जाना चाहा, लेकिन yudhisthira का धर्म तो देखिए, उन्होंने युद्ध नीति के अनुसार एक व्यक्ति के साथ सिर्फ एक व्यक्ति ही युद्ध कर सकता है, ये कहकर अर्जुन को रोक लिया। लेकिन यहाँ पर हम और आप होते तो क्या करते, हमें कमेंट जरूर कीजिएगा। अंत में पराक्रमी भीम राक्षस हिडिंब का एक एक हाथ को तोड़कर उसका वध कर दिया और हिडिंबा को कहा, देवी, जिस राक्षस ने आपको परेशान किया मैंने उसका वध कर दिया। हिडिंबा ने कहा कि वो मेरा ही भाई था। हिडिंबा ने माता कुंती की चरण आश्रय की और उसे भीम की पत्नी रूप में स्वीकार करने की आग्रह की। बड़ी दुविधा थी ये जानकर कि हिडिंबा एक राक्षस कुल की है। माता कुंती धर्म ज्ञानी yudhisthira से पूछते ही yudhisthira ने कहा कि माता का आदेश ही धर्म है। इस तरह माता कुंती ने हिडिंबा को भीम की पत्नी रूप में स्वीकार किया। आपने अनेकों बार ये सुना होगा कि जो होते हैं अच्छे के लिए होते हैं। आज आपने इसको खुद साबित होता देख लिया। क्यों? क्योंकि अगर लाक्षागृह षड्यंत्र नहीं होता तो पांडवों को वन में ना आना पड़ता, और अगर पांडव वन नहीं आते तो भीम को हिडिंबा नहीं मिलता, और हिडिंबा नहीं मिलती तो Ghatotkach जैसा वीर पुत्र का जन्म ना होता। आपको तो पता ही है कि कुरुक्षेत्र युद्ध में कितना बड़ा योगदान था। Ghatotkach की वजह से ही अर्जुन को जीवन दान मिला था, क्योंकि कर्ण एक दिव्यास्त्र अर्जुन वध के लिए रखा था जो उसे देवराज इंद्र ने दिया था। लेकिन Ghatotkach के पराक्रम से जब कौरव सेना हारने लगा था तब दुर्योधन के आग्रह से कर्ण उस दिव्यास्त्र से Ghatotkach का वध कर दिया था और इस तरह अर्जुन की जीवनदान हो सका था। इसलिए जो होते हैं अच्छे के लिए ही होते हैं। mahabharat की इस सीख के साथ इस कहानी को यही विश्राम देते हैं। ऐसी कहानी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। मिलते हैं mahabharat की एक और कहानी के साथ, तब तक के लिए जय mahabharat, जय श्री krishna.